सावधान, अगर आप कोई भी नई या फिर पुरानी बाइक लेने जा रहे हो तो रुक जाइए, पहले आप ये वाला वीडियो देखिए, फिर उसके बाद ही डिसाइड करना कि बाइक खरीदनी है या नहीं। हाँ, अगर आप भी एक छपरी राइडर हैं और आप अपने साथ साथ दूसरों की जान भी जोखिम में डालते हो तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है, इसको यहीं बंद कर दो। दोस्तों स्वागत है आपका MotoPedia-in की एक और नई वीडियो में, जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं india में मिलने वाली 10 सबसे ज़्यादा uncomfortable bikes के बारे में। तो अगर आप एक लॉन्ग टूर राइडर हैं और आप चाहते हैं कि आपका पिछवाड़ा सही सलामत बना रहे तो इस लिस्ट में आ रही bikes को खरीदने से बचें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि इस लिस्ट में दिए गए नंबर्स बाइक की रैंकिंग को बिल्कुल भी रिप्रेजेंट नहीं करते हैं और ना ही मैं किसी बाइक को हेट या फिर फेवर करता हूँ। मेरा मकसद है यहाँ पर आपको एक सच बताना जो मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है और साथ ही ये लिस्ट बेस्ड है एक्सपर्ट के रिव्यू पर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Number 10, Harley Davidson Street Rod. अगर हार्ले डेविडसन कंपनी की बात करें तो ये अपने बड़े इंजन वाली क्रूजर मोटरसाइकिल के लिए जानी जाती है। वहीं अगर हम क्रूजर वर्ल्ड की बात करें तो सबसे पहले long ride and comfort mind में आता है, लेकिन हर क्रूजर का मतलब कंफर्ट हो ऐसा होना थोड़ा कम ही है और इस चीज़ को साबित करती है हार्ले डेविडसन की स्ट्रीट रोड। इस बाइक का सिटिंग पोस्चर कुछ ज़्यादा ही अजीब है। अगर आप ध्यान से देखो तो इसमें राइडर का कुछ ऐसा पोस्चर बन रहा है जैसे कि वो कमोड पर बैठा हो। वहीं इसका इंजन भी राइडर के काफ़ी ज़्यादा करीब होने की वजह से पैरों को फैलाकर बैठना पड़ता है और इसमें पिलियन के लिए सीट बहुत ज़्यादा नैरो है, जिसकी वजह से कंफर्ट तो बिल्कुल ना के बराबर रह जाता है। Number 9, Royal Enfield Continental G T six fifty. Royal Enfield Continental GT आजकल यूथ को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही है। वैसे तो ये मोटरसाइकिल रॉयल एनफील्ड की इंटरसेप्टर ही है, लेकिन इसका टैंक, फुट पैक्स की पोजीशन और हैंडल बार काफ़ी अलग है और ये रेट्रो लुक वाली फील भी देती है। इसके लुक्स एंड स्टाइल इंडस्ट्री में आने वाली सभी मोटरसाइकिल से बिल्कुल अलग है। साथ ही इसकी सीट की कुशनिंग एकदम हल्की होने के साथ साथ सस्पेंशन सेटअप भी काफ़ी ज़्यादा स्टिफ होने की वजह से ये राइडर और पिलियन दोनों के लिए ही uncomfortable हो जाती है ऑन अ लॉन्ग राइड। तो अगर आपको सिर्फ कैफे रेसर का शौक पूरा करना है और आप लॉन्ग राइड नहीं करते हो और शॉर्ट राइड करते हो तो आप इस बाइक को कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप लॉन्ग राइड करना चाहते हैं और आपको बाइक भी यही चाहिए तो इसकी जगह पर आप रॉयल एनफील्ड इंटरसेप्टर ले सकते हैं, जिसमें इसके मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बेहतर कंफर्ट और कन्वीनियंस के फीचर मिल जाते हैं। Number 8, Indian Scout Bobber. इस कंपनी का नाम देखकर चौंक गए ना, सोच रहे होंगे कि ये कौन सी कंपनी है india की जो इंडियन नाम से है और india में पॉपुलर ही नहीं है। एक्चुअली इस कंपनी का नाम सिर्फ इंडियन है, असल में ये एक अमेरिकन बाइक मैन्युफैक्चर कंपनी है जो कि सन 1901 में शुरू हुई थी। इस कंपनी की एक बाइक है जिसको हम स्काउट बोबर के नाम से जानते हैं। ये मोटरसाइकिल एक कैफे रेसर और क्रूजर का कॉम्बिनेशन है जो कि देखने में काफ़ी बल्कि सी और अलग सी लगती है। इसमें हैंडल बार और फुट पैक्स थोड़े आगे की तरफ होने की वजह से काफ़ी अजीब सा सिटिंग पोस्चर देखने को मिलता है। वहीं बात करें अगर इसकी सीट की तो इसमें सिंगल सीट मिलती है और पिलियन सीट की जगह इसमें लगेज रैक दिया गया है। अगर बात करें इसके सस्पेंशन की तो सस्पेंशन ट्रेवल काफ़ी कम होने की वजह से ख़राब रास्तों पर काफ़ी ज़्यादा झटके महसूस होते हैं। इसमें 1200 सीसी का वी ट्विन इंजन मिलता है जो कि 95 bhp के पावर और 97 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। इस बाइक में बैक सपोर्ट जैसी कोई भी चीज़ नहीं है, साथ ही इस पर बैठने के बाद सही से ग्रिप भी नहीं मिलती है। इसका इंजन भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होने की वजह से अगर आप इनप्रॉपर थ्रोटल करते हैं तो पीछे गिरने का खतरा काफ़ी ज़्यादा ही है। वैसे तो मैं जानता हूँ तुम लोग भी मेरे इतना गरीब ही हो, लेकिन किसी कारणवश तुम्हारे पास ज़्यादा पैसे आ गए तो फिर भी ये बाइक खरीदने से बचना ही समझदारी होगी।
Number seven, Triumph Bonneville Bobber. ये बाइक भी इंडियन स्काउट बोबर वाली ही फिलोसफी फॉलो करती है। अगर बात करें इंजन की तो इसमें 1200 सीसी का पैरेलल ट्विन इंजन मिलता है, जो कि 75 bhp की पावर और 104 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करता है, जो कि डिसेंट पावर है। लेकिन यहाँ पर इसके टायर थोड़े नैरो होने की वजह से ये बाइक पर कॉन्फिडेंस थोड़ा कम ही फील होता है। इसके सिटिंग पोस्चर भी uncomfortable है। फुट पैक्स राइडर के काफी करीब होने की वजह से राइडर एकदम अपराइट बैठता है। पिलियन सीट इसमें भी नहीं मिलती, हालांकि रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है, लेकिन वो ज़्यादा अच्छे से झटकों का हैंडल नहीं कर पाता, जिस वजह से राइड काफ़ी ज़्यादा uncomfortable हो जाती है। दोस्तों नंबर सिक्स वाली बाइक पर जाने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको अभी ही लाइक कर दें। आपके लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है आगे इसी तरह से काम करने के लिए। तो चलिए देखते हैं नंबर सिक्स पर क्या है। वैसे ये बाइक ऑलमोस्ट ज़्यादातर लोगों की फेवरेट बाइक है और इसका अलग ही फैन बेस है india के अंदर। तो नंबर सिक्स पर है हमारे पास yamaha r15। जिस सेगमेंट में ये बाइक आती है उस सेगमेंट में सबसे अच्छा इंजन, अच्छा माइलेज, अच्छी टॉप स्पीड से लेकर के अच्छी रिसेल वैल्यू तक इस बाइक की मिल जाती है। लेकिन इतना सब कुछ अच्छा होने के बावजूद भी मैं आपको इस बाइक को रेकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि ये बाइक बहुत ही ज़्यादा uncomfortable है। हालांकि इस बाइक का india में बहुत ज़्यादा क्रेज है और इसका अलग ही फैन बेस है। अगर आपकी हाइट लंबी है, छह फुट के लगभग, तब तो ये बाइक आपके लिए ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगी। लेकिन अगर आप छोटी हाइट वाले हैं तब आपको ज़्यादा एग्रेसिव पॉस्चर होने की वजह से आपको पचास से साठ किलोमीटर पर ही कंधों में दर्द होना शुरू हो जाएगा। साथ ही आप इसको सिटी राइड में लेकर निकले और अगर जाम की कंडीशन में हो तो ये बाइक आपके हाथ और कंधों की हालत बुरी कर देगी। वहीं पिलियन की बात करें तो ये बाइक पिलियन के लिए ना तो सेफ है और ना ही कंफर्टेबल है, क्योंकि इसमें पिलियन की सीट एक तो काफी ज्यादा छोटी है, ऊपर से कोई ग्रैब हैंडल नहीं मिलता, उसके अलावा सीट हाइट भी काफी ज्यादा होने की वजह से पिलियन को राइडर को पकड़कर बैठना पड़ता है। इंजन की बात करें तो इसमें एक सौ पचपन सीसी का वीवीटी टेक्नोलॉजी वाला इंजन मिल जाता है। अगर इसके टॉप स्पीड की बात करें तो वो भी एक सौ पचपन किलोमीटर प्रति घंटा है और इस चीज का फ्लैक्स आर वन फाइव वाले बड़े खुलकर करते हैं। के टी एम आर सी की लंका लगने के बाद छपरी राइडर्स का अगला टारगेट yamaha r15 ही है। दोस्तों कमेंट में गाली बकने से पहले आप अपनी राय दीजिए इस बाइक के बारे में, आपका क्या मानना है और आपके एक्सपीरियंस कैसा रहा इस बाइक के साथ। नंबर फाइव, बेनेली 502C। दोस्तों इस लिस्ट में अगली बाइक मेरी फेवरेट है, लेकिन फेवरेट होने के बावजूद भी मैं इसे इस लिस्ट में क्यों लेकर के आया हूँ इस बारे में भी बात करेंगे। इस मोटरसाइकिल का नाम है बेनेली 502C, जो कि 500 सीसी के पैरेलल ट्विन इंजन के साथ आती है, जो कि 47 bhp की पावर और 46 Nm का टॉर्क जनरेट करती है। ये बाइक पावर और कंफर्ट का काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है और इसके लुक्स की बात करें तो ये डुकाटी डियावल जैसी दिखती है। अगर इसके स्टाइल की बात करें तो देखने में ये एकदम स्पोर्ट टूरर जैसी लगती है, लेकिन ये एक क्रूजर बाइक है। बात करें इसके कंफर्ट की तो अगर आप पहले से ही एवेंजर या फिर मीटियोर जैसी बाइक चला रहे हैं तो ये बाइक आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। लेकिन वहीं अगर आप कोई दूसरे सेगमेंट जैसे कि स्पोर्ट टूरर या फिर स्पोर्ट बाइक से आते हैं तो ये बाइक आपको काफ़ी ज़्यादा uncomfortable लगने वाली है। इसकी पिलियन सीट की बात करें तो वो काफ़ी ज़्यादा छोटी है, जिसमें पीछे बैकरेस्ट मिल जाता है जो कि पिलियन को सपोर्ट करता है, लेकिन उतना भी ज़्यादा सपोर्ट नहीं करता कि ज़्यादा लॉन्ग राइड पर जाया जा सके। इस बाइक में हाई स्पीड पर वाइब्रेशन की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा महसूस होती है, लेकिन अगर आप 100 से 120 तक की स्पीड में क्रूज करना चाहते हैं तो ये बाइक आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा कंफर्ट देगी।
Number four, ultra violet F seven seven. ये मोटरसाइकिल इस लिस्ट में पहली ईवी मोटरसाइकिल है। ये देखने में तो काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर और एकदम हैवी स्पोर्ट बाइक लगती है, लेकिन प्राइस के मामले में ये काफ़ी ज़्यादा है, जो कि है पाँच लाख रुपए। इतना ज़्यादा प्राइस होने के बावजूद भी ना तो ये बाइक लंबी रेंज दे पाती है और ना ही अच्छा कंफर्ट। ये बाइक अपने अलग अलग मोड के अकॉर्डिंग 150 से 180 किलोमीटर तक की ही रेंज दे पाती है। बाकी अगर बात करें इसके कंफर्ट की तो इसके दोनों ही सीट्स ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है। राइडर के लिए ये बाइक काफ़ी ज़्यादा uncomfortable हो जाती है, क्योंकि इसका जो टैंक है वो बाइक चलाते हुए राइडर के टेस्टिकल वाले एरिया में टच होता है, जिससे आपकी राइड तो uncomfortable होती है, लेकिन अगर आपको गलती से कोई जोर का झटका लग गया तो हो सकता है आपका करोड़ों रुपए का नुकसान हो जाए। Number three, Jawa 42 and 42 Bobber. जावा की दोनों bikes ही अपने लुक्स एंड परफॉर्मेंस के लिए काफ़ी ज़्यादा जानी जाती हैं, लेकिन अगर बात करें कंफर्ट की तो इस मामले में ये बाइक काफ़ी पीछे रह जाती है। जावा 42 की सीट काफ़ी ज़्यादा हार्ड होने की वजह से इसमें कंफर्ट बहुत ही कम मिलता है। वहीं साथ में इसकी सीट की लंबाई भी काफ़ी कम है, जिस वजह से पिलियन भी ठीक से नहीं बैठ पाता। वहीं अगर बात करें जावा 42 बोबर की तो सबसे पहली चीज़ तो ये एक सिंगल सीटर बाइक है। दूसरी चीज़, जितनी भी बोबर बाइक सेगमेंट है ये बाइक काफ़ी ज़्यादा uncomfortable रहती है। इसका भी सस्पेंशन हार्ड होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा झटके महसूस होते हैं। वहीं अगर पिलियन की बात करें तो पिलियन सीट इसमें एज ए ऑप्शन आती है, जो कि बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं होती और ना ही रिकमेंडेड है। अगर आपकी प्रायोरिटी में लुक्स ज़्यादा मैटर करते हैं तो आप इस बाइक को कंसिडर कर सकते हैं, जिसमें आपको बहुत ही अच्छा लुक देखने को मिलता है और इसे आप शॉर्ट राइड के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, लॉन्ग राइड के लिए बाइक नहीं बनी है तो कोशिश करें कि अगर आप लॉन्ग राइड करना चाहते हैं तो आप इस सेगमेंट में आने वाली किसी और बाइक की तरफ जा सकते हैं। Number two, K T M R C. K T M R C के बारे में कौन नहीं जानता। ये वो इकलौती बाइक है जिसने डिज़ाइन, टेक्नोलॉजी और पावर के मामले में india में एक अलग ही ट्रेंड सेट किया। मेरे जैसे न जाने कितने लोग ऐसे हैं जिनकी आज भी ये ड्रीम बाइक है, और ऐसा नहीं है कि हम इसे खरीद नहीं सकते, बिल्कुल खरीद सकते हैं, बजट भी है, लेकिन फिर भी इसको नहीं खरीद सकते। उसके पीछे एक रीजन है और वो है कुछ सो कॉल्ड अनट्रेंड राइडर्स जो कि इस बाइक की शक्तियों का गलत फायदा उठाते हैं। I am not hater of K T M bikes, but कुछ गलत लोगों की वजह से पूरी कंपनी बदनाम हो गई है। खैर चलो ये बात करते हैं बाइक की, तो इसके टोटल तीन वेरिएंट 125, 200 और 390 सीसी अवेलेबल है मार्केट में, जिसमें इनका बॉडी टाइप तो सबका सेम है, बस इंजन एंड फीचर्स में कुछ डिफरेंस है। अगर बात करें सिटिंग पोस्चर की तो वो काफी ज्यादा एग्रेसिव है, जो कि अक्सर स्पोर्ट bikes में देखने को मिलता ही है। इस बाइक में राइडर की सीट काफी ज्यादा छोटी है and clip on handle bar होने की वजह से वो राइडर से काफी दूर भी है। इसका राइडिंग पोस्चर रेसिंग या फिर ट्रैक राइडिंग के लिए एकदम परफेक्ट है और इसका हैंडल फीडबैक भी बहुत अच्छा मिलता है। लेकिन ये बाइक लॉन्ग टूरिंग के लिए बिल्कुल भी नहीं बनी है और अगर आप नए नए आए हो अभी राइडिंग की दुनिया में तो ये बाइक आपको बहुत ज़्यादा uncomfortable फील होगी। साथ ही अगर आपके साथ पिलियन है तो उसके लिए इस बाइक की रियर सीट किसी श्राप से कम नहीं है, फिर वो चाहे नया मॉडल हो या फिर पुरानी वाली। अगर आप शॉर्ट राइडिंग करते हो और आपको चाहिए ऐसी बाइक जिसमें थ्रिल हो और आपको पिलियन भी कैरी नहीं करना पड़ता है तो आप इस बाइक को ले सकते हैं। अदरवाइज आप के टी एम ड्यूक या फिर के टी एम एडवेंचर की तरफ जा सकते हैं, जिसमें आपको सेम इंजन के साथ कंफर्टेबल राइड भी मिल जाएगी। तो दोस्तों इस लिस्ट की आखिरी बाइक पर जाने से पहले इनमें से आपको जो भी बाइक पसंद हो, जो भी आपकी फेवरेट बाइक हो, वो कमेंट में लिख के जरूर बताइए और उसके बारे में कुछ खास फीचर बताइए जो भी आपको इसमें बेस्ट लगता हो। तो चलिए लास्ट बाइक के बारे में बात कर लेते हैं।
जो कि है बजाज एवेंजर। अब आप सोच रहे होंगे कि बजाज एवेंजर तो जानी ही अपने कंफर्ट के लिए जाती है, तो फिर ये बाइक uncomfortable वाली लिस्ट में कैसे आ गई? तो दोस्तों आपको बता दूं कि ये बाइक काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, लेकिन सिर्फ राइडर के लिए। हाँ, अगर आप न्यू न्यू इसके ऊपर शिफ्ट कर रहे हैं तो शायद आपको इसको चलाने में काफ़ी दिक्कत आएगी, लेकिन एक दो महीने के अंदर अंदर ही आप इसके हैबिचुअल हो जाएंगे तो ये बाइक आपको काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस होगी। अपने सेगमेंट में आने वाली मोटरसाइकिल के अंदर सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल सीट इसी बाइक के अंदर मिलती है, जिसको लोग सोफा सीट के नाम से भी जानते हैं। ये बाइक जितनी ज़्यादा राइडर के लिए कंफर्टेबल है, उससे कहीं ज़्यादा पिलियन के लिए uncomfortable है। जी हाँ, आपने सही सुना। इसकी पिलियन सीट इतनी ज़्यादा uncomfortable है कि 50 से 60 किलोमीटर के अंदर ही अंदर आपकी हालत ख़राब हो जाएगी, क्योंकि ये सीट काफ़ी ज़्यादा नैरो होने की वजह से इसमें पिलियन प्रॉपर ठीक से बैठ नहीं पाता है। अब इसका क्या सोल्यूशन है ये जानने के लिए आप स्क्रीन पर आ रहा ये वाला रिव्यू वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एवेंजर की पूरी स्टोरी जानना चाहते हैं तो आप ये वाला वीडियो देखिए जिसमें मैंने बात की है बजाज एवेंजर की पूरी स्टोरी के बारे में। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी मिल जाएगा।